नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Harish Academy. मैं हूं हरीश और आज हम बात करेंगे प्रायिकता के Part-2 की। इसमें हम बचे हुए क्वेश्चन को आगे सॉल्व करेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। ये अगला क्वेश्चन है हमारे पास, दो पुरुषों व दो स्त्रियों के समूह में से दो व्यक्तियों की एक समिति का गठन करना है। प्रायिकता क्या है कि गठित समिति में पहला क्वेश्चन कोई पुरुष ना हो, दूसरा क्वेश्चन एक पुरुष हो और तीसरा क्वेश्चन दोनों पुरुष हो। ये तीन क्वेश्चन यहां से बन रहे हैं, ठीक है। तो पहले थोड़ा सा अगर आप याद करें, हमने अभी संचय में पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि दो पुरुषों और दो स्त्रियों के समूह, अगर ऐसे कोई क्वेश्चन आते थे कि यदि दो पुरुष हैं यानी मेल हैं और दो क्या हैं फीमेल हैं, यहां में से यहां दोनों को मिला करके क्या बनाना है हमें कि दो व्यक्तियों को सिलेक्ट करना है, दो व्यक्तियों की एक समिति का गठन करना है, तो उसकी यहां पर प्रायिकता ज्ञात करनी। पहले तो आपको ये चीज आनी चाहिए संचय। अगर आपने संचय नहीं देखा तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि पहले आप संचय को देख लें, तभी आपको ये वाला क्वेश्चन बनेगा, अदरवाइज आपको ये क्वेश्चन नहीं बनने वाला। इसलिए मैंने पहले ही कहा था कि इसीलिए मैंने क्रमचय और संचय पढ़ाया ताकि आपको प्रायिकता बहुत अच्छी तरीके से समझ में आए। तो अब देखते हैं हम ये पहला क्वेश्चन, लेकिन सबसे पहले हम इस, इस पर बात करते हैं। दो पुरुष और दो स्त्रियों के समूह में से दो समितियों का गठन करने के टोटल तरीके क्या होंगे। तो यहां क्या हो जाएगा कि टोटल कितने हैं आपके पास, टोटल व्यक्ति कितने हैं, दो पुरुष हैं और दो महिला, तो टोटल व्यक्ति कितने हैं, चार, ठीक है। और चार में से हमें क्या करना है, दो सेलेक्ट करना है, इन चार में से दो हमें सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहां पर हम क्या करें कि चार टोटल में से दो को सिलेक्ट करने के तरीके क्या हैं, ये संचय ज्ञात करना है इसका, ठीक है। तो संचय ज्ञात करेंगे तो क्या हो जाएगा, फैक्टोरियल फोर, और यहाँ पे क्या जाएगा, फैक्टोरियल चार में से दो गया और फैक्टोरियल ये दो, यही होता है संचय, ठीक है। क्योंकि संचय का फॉर्मूला क्या होता है, फैक्टोरियल एन बटे एन माइनस आर, ठीक है, और यहां पर इंटू आर, ठीक है। तो वही हमने यहां पर कर दिया। अब इसको हम सॉल्व कर दें तो चार गुणे तीन गुणे फैक्टोरियल दो और बटे की नीचे क्या आ जाएगा, यहाँ पर फैक्टोरियल दो और गुणे दो गुणे एक, ठीक है। तो ये दो से दो कैंसल, दो से दो दूनी चार, क्या आ गया, तीन दूनी छह, इसका क्या आ गया हमारा, छह आ गया, क्लियर। अब यहाँ पे कह रहा ये पहला क्वेश्चन, ये तो अभी केवल इतने को हमने सॉल्व किया है कि दो पुरुषों और दो स्त्रियों के समूह में से दो व्यक्तियों को सिलेक्ट करने के तरीके कितने हो सकते हैं, छह, ठीक है। अभी केवल हमने ये ज्ञात किया है। अब ये पहला क्वेश्चन अगर हम बात करें कि कोई पुरुष ना हो, यानी यहां पर क्या हो जाएगा, कोई पुरुष ना हो, ठीक है, और टोटल पुरुष कितने हैं, दो, तो इनमें से कोई ना हो, यानी दो स्त्रियों में से हमें दोनों सेलेक्ट करने हैं, तो टू वुमेन है, दो में से दोनों को सेलेक्ट करना है, किनको, स्त्रियों को, यहाँ पुरुषों को तो लेना ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या है, कोई पुरुष ना हो, तो दो महिलाओं में से दोनों को लेना है, क्योंकि दो लोग चाहिए ना हमें समिति में, इसलिए टू सी टू सिलेक्ट करना है। और टोटल कितना है, टोटल को लिख देते हैं हमेशा बटे में, यही करते थे ना, प्राप्तांक बटे पूर्णांक, वही। तो यहाँ इसको सॉल्व कर दें, तो इसको सॉल्व करेंगे तो फैक्टोरियल टू बटे फैक्टोरियल टू माइनस टू और यहाँ पर फैक्टोरियल टू, ठीक है। यहाँ का तो मान एक हो जाएगा, तो ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा, मतलब क्या आ गया एक बटे छह, ये आ गया आपका आंसर। क्या आ गया, कोई पुरुष ना हो उसकी प्रायिकता कितनी आ जाएगी एक बटे छह, क्योंकि टोटल प्रायिकता कितनी है ये, ठीक है, टोटल तरीके कितने हो सकते हैं इतने। और इसकी अगर बात करें कि कोई पुरुष ना हो तो अब यहाँ दो पुरुषों में से तो कुछ नहीं ले सकती, ऐसा तो कंपलसरी है नहीं कि दोनों में से लेना है, ठीक है, केवल हमें दो व्यक्तियों की एक समिति बनानी है, ऐसा तो है नहीं कि एक पुरुष एक महिला होनी चाहिए। अभी वो क्वेश्चन है आगे तो आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो कहना चाहता है कि कोई भी पुरुष ना हो पहले क्वेश्चन में, तो कोई भी पुरुष ना हो मतलब दो स्त्रियों में से हमें दोनों को सिलेक्ट करना है, तो उसके तरीके क्या हो जाएंगे, factorial two upon factorial two minus two और इंटू फैक्टोरियल टू, ठीक है, और बटे क्या कर दिया हमने छह, क्योंकि ये पहले ही हम सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है, तो ये आंसर आ गया हमारा एक बटे छह। अब अगर हम दूसरा क्वेश्चन की बात करें, एक पुरुष हो, ठीक है, अब कम स्वाभाविक सी बात है, अगर एक पुरुष है तो एक क्या होगा, महिला होगा, क्योंकि दो में से एक तो पुरुष ले लिए और दो महिलाओं में से फिर हमें एक महिला लेनी पड़ेगी, क्योंकि दो व्यक्तियों की हमें क्या है समिति बनानी है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दो पुरुषों में से हमें एक पुरुष सिलेक्ट करना है, ठीक है, ये क्वेश्चन में दिया है, लेकिन हमें दो लोग चाहिए हैं, तो अब यहां पर क्या करेंगे, दो वोमेन से में से एक वोमेन लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहां पर जब संचय में हम बहुत अच्छी तरीके से पढ़ चुके हैं कि अगर दो में से एक इससे लेना हो और एक इससे लेना हो तो यहां पर यूज करते हैं इनटू, तो इन दोनों के बीच में हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन, तो इन दोनों के बीच में हो जाएगा गुणा का चिन्ह, और बटे टोटल कितने हैं हमारे छह, ठीक है, ये आ जाएगा इसका। अब इसको सॉल्व कर दो, तो इसको सॉल्व करेंगे फैक्टोरियल टू अपॉन फैक्टोरियल एक, क्योंकि दो में से एक जाएगा, और यहां पर फैक्टोरियल एक, और गुणे यही यहां पर आ जाएगा दो और एक और एक और बटे क्या आ जाएगा छह, ठीक है ना। तो यहां आ जाएगा दो गुणे दो और बटे क्या आ जाएगा छह, यानी चार बटे छह। इसको सॉल्व करें तो दो दूनी चार, दो तिया छह, तो ये आ जाएगा आंसर। क्लियर। तो इस टाइप से यदि क्वेश्चन आते हैं तो बस आपको उसको समझना है। अगर आप संचय पढ़ चुके हैं तो ये क्वेश्चन तो आप चुटकियों में सॉल्व करें, क्योंकि टोटल को क्या रखना है नीचे और जो आपका आ रहा है उसको ऊपर रख देना, बस आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं, अब ये तीसरा क्वेश्चन है कि दोनों पुरुष हों, तो जैसा हमने महिला के लिए निकाला था सेम वैसे ही हो जाएगा पुरुष के लिए, क्योंकि यहां पर कह रहा दोनों पुरुष हो, यहां पर कोई पुरुष ना हो कह रहा था, यहां पर क्या हो जाएगा दोनों पुरुष हो। अब दोनों पुरुष हो तो एक भी स्त्री नहीं लेना, क्योंकि हमें दोनों ही सिलेक्ट करने हैं ना। तो क्या हो जाएगा इसका, तो यहाँ पर दो पुरुष हों, उनको सेलेक्ट करना है तो कैसे सेलेक्ट करेंगे? टू सी टू, ठीक है ना, दो में से दोनों सेलेक्ट करना है तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? और बटे में क्या जाएगा आपका छह, क्योंकि कुल तरीके कितने हैं छह, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? इसको फैक्टोरियल टू अपॉन यहाँ पर जीरो और फैक्टोरियल टू, ठीक है, दो से दो कैंसिल, इसका मान एक होता है, हम पहले ही पढ़ चुके हैं संचय में। फैक्टोरियल जीरो का मान कितना होता है? वन होता है, और बटे में छह है तो कितना आ गया? एक बटे छह, ये आ गया आंसर। तो इस टाइप से यदि क्वेश्चन आते हैं संचय पर आधारित तो वो इसी टाइप से आएंगे, थोड़ा सा और टफ होंगे, वो हम अभी देखेंगे कि कैसे टफ होंगे। हम एक साइड से पहले थोड़ा सा सरल, थोड़ा सा और टफ, और ऐसे करके हम चलते जा रहे हैं। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं हम अगला क्वेश्चन। ये अगला क्वेश्चन है, जब ताश के बावन पत्तों की गड्डी से सात पत्तों का एक समूह बनाया जाता है तो इस बात की प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि इनमें सारे बादशाह शामिल हैं। न्यूनतम, दूसरा क्वेश्चन है, न्यूनतम तीन बादशाह हैं। तो दो क्वेश्चन यहाँ पर है, पहला सारे बादशाह शामिल हो और न्यूनतम तीन बादशाह शामिल हो, ठीक है। ये भी संचय पर आधारित क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ बावन में से कितने सेलेक्ट करना है, सात पत्तों को सेलेक्ट करना है, समूह बनाना है। इस बात की प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि सारे बादशाह शामिल हों, मतलब सात पत्तों में क्या हो, सारे बादशाह शामिल हो। और यहाँ दूसरे क्वेश्चन में क्या है, न्यूनतम तीन बादशाह हों, मतलब सात पत्तों में न्यूनतम तीन बादशाह होने चाहिए, अधिकतम कितने भी हों, लेकिन कम से कम तीन बादशाह शामिल होने चाहिए। तो इस टाइप से यदि क्वेश्चन आते हैं तो सबसे पहले हम इसको देखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम जो करते हैं कि टोटल कितने हैं, टोटल आपके हैं 52, यानी बावन पत्ते, ठीक है। बावन में से हमें कितने सेलेक्ट करना है, सेवन, ठीक है, सात पत्तों को चुनना है। तो बावन में से सात पत्तों को चुनने के तरीके क्या हो जाएंगे, 52 और ये सेवन, ठीक है। तो चुनने के तरीके कितने हो गए, 52 और सी सेवन, ये हो गए टोटल बावन में से सात पत्ते चुनने के तरीके। इसके बाद देखते हैं पहला क्वेश्चन, सारे बादशाह शामिल हैं। देखो चार बादशाहों में से कितने, चारों बादशाह हमें सेलेक्ट करना है, तो ये हो जाएगा, चुनने के तरीके क्या हो जाएंगे, फोर सी फोर। इसके बाद क्या है कि बचे कितने, देखो यहाँ पर यदि चार बादशाह अलग कर लिए हमने 52 में तो बचे कितने, 48, ठीक है। तो अब 48 में से कितने सेलेक्ट करना है हमें, थ्री सेलेक्ट करना है, क्योंकि हमें टोटल कितने चाहिए, चार और तीन सात, क्योंकि क्वेश्चन में ही दिया है कि सात का हमें क्या बनाना है, एक समूह बनाना है, ठीक है। तो चार और तीन सात, सात हमें सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर हम पहले ही संचय में पढ़ चुके हैं कि अगर दो चीजों में से हमें दोनों अलग अलग सेलेक्ट करना है, यानी चार यहाँ से और तीन यहाँ से अगर हमें सेलेक्ट करना है तो क्या करते हैं, उनको इंटू करते हैं। तो यहाँ इन दोनों के बीच में क्या लग जाएगा, इंटू, ठीक है ना। इसके बाद कुल कितने हैं, कुल हैं 52 में से सेलेक्ट करने हैं सेवन, तो कुल को हमेशा नीचे रखते हैं, ठीक है। अगर आपको इतना समझ में आ गया तो ये आंसर आ गया आपका। बस अब आप इसको सॉल्व करना है। कई जगह तो आपको यही का यही ऑप्शन में रखा हुआ मिल जाता है, ठीक है ना। तो अगर इसको सॉल्व करना है तो कैसे करेंगे, हम ये पहले ही देख चुके हैं, फैक्टोरियल चार बटे फैक्टोरियल चार माइनस का चार, ठीक है, यहाँ फैक्टोरियल चार और इंटू लगा तो इंटू लगा दिया, यहाँ क्या हो जाएगा 48 फैक्टोरियल का, इसके बाद बटे में क्या आ जाएगा फैक्टोरियल 48 माइनस का तीन और यहाँ हो जाएगा फैक्टोरियल तीन सेवन, और बटे में क्या आ जाएगा फैक्टोरियल ये बावन और बटे क्या आ जाएगा फैक्टोरियल बावन में से सात जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा सात। बस इसको सॉल्व कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं हम ये दूसरा क्वेश्चन, न्यूनतम तीन बादशाह हैं, इसकी प्रायिकता क्या होगी। तो ये भी उसी टाइप से होगा। देखो दूसरे क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर न्यूनतम तीन बादशाह मतलब कम से कम तीन, अधिक भी हो सकते हैं, मतलब तीन बादशाह या चार बादशाह, ये वैसा क्वेश्चन है। मतलब यहाँ पर क्या कह रहा है न्यूनतम, अगर न्यूनतम जैसा शब्द आ जाए तो हम क्या समझेंगे यहाँ कि कम से कम तीन बादशाह तो रहने चाहिए, ज्यादा हो सकते हैं। तो ज्यादा कितने हो सकते हैं, चार से ज्यादा होते ही नहीं, तो तीन बादशाह होंगे या फिर चार बादशाह होंगे। क्लियर। अगर तीन बादशाह होंगे तो हमें और कितने पत्ते चाहिए, चार और पत्ते चाहिए, क्योंकि टोटल कितने चाहिए हमें सेवन, सात पत्तों का एक समूह बनाना है। अगर चार बादशाह होंगे तो हमें कितने चाहिए होंगे, तीन और पत्ते चाहिए होंगे। क्लियर। तो अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखते हैं इसको। यहाँ तीन बादशाह को चुनने, चार में से कितने चुनना है हमें, तीन चुनने के तरीके ये हो जाएंगे। और यहाँ पर जो शेष चार चुनना है तो वो कितने में से चुनेंगे हम, बचे कितने, चार में से, वही चीज हो गई ना। यहाँ पर चार अलग रखे हैं, यहाँ पर 48 अलग रखे हैं, तो इनमें से हमने कितने चुन लिए, तीन, इनमें से कितने चुनना है हमें, बाकी से चार इससे चुनना है। यहाँ पर कितने हैं, 48 में से हमें चार चुनना है, क्योंकि चार अलग निकल जाएंगे और अड़तालीस अलग, दो समूह में से अलग अलग चीजें हैं ना, चार अलग और ये अड़तालीस अलग, तो इनमें से तीन चुनना है, इनमें से चार चुनना है। तो यहाँ क्या लगेगा, इंटू लगेगा, हम पहले ही पढ़ चुके हैं संचय में, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हो गया। और बटे क्या हो जाएगा, बटे टोटल कितने हैं आपके पास, टोटल है 52 और सी सेवन, ठीक है। इसके बाद लगा है या, तो या में हमने क्या किया था, प्लस यूज किया था, तो प्लस कर लिया, ठीक है। अब चार बादशाह को चुनने के तरीके, तो चार में से हमें चारों चुनना है, इंटू यहां पर क्या हो जाएगा, बचे कितने, तीन, तो 48 में से हमें कितने चुनना है, तीन, ठीक है। और बटे टोटल कितने हैं, 52 और सी सेवन, ये हो गया। बस अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। कहने का मतलब क्वेश्चन टफ नहीं है, बस हमें उसको समझना आना चाहिए। आप क्रम से चले आओ, पहले क्रमचय पढ़ो, फिर संचय पढ़ो, फिर इसके बाद प्रायिकता पढ़ो, तो आपको कुछ भी टफ नहीं लगेगा। लेकिन अगर एकदम से आप प्रायिकता पढ़ेंगे तो आपको लगेगा अरे यार ये क्या है, सी टू सी फोर, अगर इसको यहाँ पे एक बार सॉल्व किया हुआ भी कहीं आपको मिल जाएगा तो लगेगा अरे यार ये क्या है, ये समझ में नहीं आ रहा। इसलिए आप क्रम से चलो, पहले क्रमचय पढ़ो, फिर संचय पढ़ो, फिर प्रायिकता पढ़ो, तो आपको कुछ भी टफ नहीं लगेगा।
क्लियर? तो आई होप आपको ये चीज समझ में आ रही होगी। अब देखते हैं हम अगला क्वेश्चन। ये अगला क्वेश्चन है, दो विद्यार्थियों अनिल और आसमा एक परीक्षा में प्रविष्ट हुए। अनिल के परीक्षा में उत्तीर्ण होने की प्रायिकता जीरो दशमलव जीरो पांच है और आसमा की परीक्षा में उत्तीर्ण होने की प्रायिकता जीरो दशमलव दस है। दोनों की परीक्षा में उत्तीर्ण होने की प्रायिकता जीरो दशमलव दो है। प्रायिकता ज्ञात कीजिए। यहाँ पर तीन क्वेश्चन है। अनिल और आसमा दोनों परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हो पाएंगे, इसकी प्रायिकता क्या होगी? दोनों में से कम से कम एक परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं होगा, इसकी प्रायिकता क्या होगी? और तीसरा क्वेश्चन है, दोनों में से केवल एक परीक्षा में उत्तीर्ण होगा, इसकी प्रायिकता क्या होगी? तो इस टाइप से क्वेश्चन आते हैं, ये बिल्कुल हटके आपको दिख रहे होंगे। तो इसके लिए हम थोड़ा सा चर्चा करते हैं। जैसा कि हमने पहले बताया था कि संघ और सर्वनिष्ठ की बात करेंगे यहाँ पर कि वो क्या होते हैं, क्योंकि यहाँ उन्हीं का यूज होगा। यहाँ पर हम बताना चाहते हैं कि जो घटना होती है मुख्य रूप से चार प्रकार की होती है। वो कौन सी? एक पहली घटना होती है कि पूरक घटना, जिसे बोलते हैं हम पूरक घटना, ठीक है। अब वो क्या होती है इसको हम देख लेते हैं। पूरक घटना क्या होती है, इसको प्रदर्शित करते हैं ए डैश से, ठीक है। इसको प्रदर्शित करते हैं ए डैश से। ए डैश को इसको कहा जाता है ए नहीं। क्या कहा जाता है? ए नहीं। इसको आपको ध्यान में रखना है कि ए डैश को क्या कहा जाता है, ए नहीं। इसका मतलब क्या होता है, मान लीजिए आपके पास एक समष्टि है, यानी आपका एक संघ है, एक दो तीन चार पांच और छह, ठीक है, ये आपका एक संघ है, ठीक है। यहां पर ए बराबर है आपका दिया हुआ है एग्जाम में कि दो और तीन और पांच, ठीक है, ये आपका एग्जाम में दिया है। और बी बराबर दिया हुआ है यहाँ पर एक तीन पांच, ठीक है। तो अगर पूछे एग्जाम में कि ए डैश का मान ज्ञात करो तो इसको कैसे निकालेंगे? ए डैश का मान निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसका मतलब होता है कि ए नहीं, ए नहीं का मतलब एस में से हमें क्या करना है, ए को माइनस कर देना। ए एस है और ए ए है, इसमें से इसको माइनस करना है। तो कैसे करेंगे? माइनस करने का तरीका ये होता है कि जो यहां पर हैं, यहां पर तो सभी हैं एक दो तीन चार पांच छह, और यहां पर ए में जो चीजें हैं वो हमें नहीं लिखना है ए डैश में, बाकी सारी चीजें यहां से उतार देनी। मतलब क्या हो जाएगा, देखो एक नहीं है ना यहां पर, यहां पर एक नहीं है तो एक लिख दिया, दो यहां है इसलिए इसको नहीं लिखेंगे, तीन यहां है तीन को नहीं लिखेंगे, चार यहां है लेकिन यहां नहीं है तो चार को लिख देंगे, इसके बाद पांच यहां है तो पांच को नहीं लिखेंगे, छह यहां है तो यहां छह को लिख देंगे। कहने का मतलब ए के पूरा पूरा अपोजिट, मतलब ए में जो नहीं है और एस में है उन सभी को यहां पर लिख देते हैं, वो होता है ए डैश का मतलब। क्लियर? क्योंकि इसका मतलब ही होता है ए नहीं, मतलब ए में जो ना हो और एस में हो उन सबको यहां लिख दो। क्लियर? आपको ये चीज समझ में आ गई। इसके बाद बात करते हैं हम दूसरी घटना की। इनका यूज होगा इसलिए मैं आपको ये चीजें बता रहा हूं। घटना अगर आ जाए घटना ए या बी, अभी हमने इस पे बात की थी, इस पे संबंधित एक क्वेश्चन हम पढ़ भी चुके हैं। तो या का मतलब मैंने बताया था प्लस, क्यों बताया था वो हम समझेंगे। घटना ए या बी का मतलब होता है ए संग बी, क्या होता है? ए संग बी, फॉर्मूले की बात में। तो ए का मतलब क्या है ये, और बी का मतलब है ये। तो ए संग बी बराबर क्या हो जाएगा? ए संग बी बराबर होगा पूरा एक दो तीन चार, ना इसमें है ना इसमें, इसलिए चार को नहीं लिखेंगे, पांच ये लिख दिए। मतलब दोनों को क्या कर देंगे, मिला देंगे। जो अगर दोनों में कॉमन है तो उसको एक बार लिखेंगे, अगर इसमें दो में से किसी में भी एक चीज मिल जाती है उसको यहां पर लिख देते हैं। जैसे कि दो, तो यहां पर एक था तो एक लिख दिया, लेकिन यहां नहीं था फिर भी हम लिखेंगे। यहां दो था तो लिख दिया, यहां दो नहीं था फिर भी हमने लिखा। तीन दोनों में कॉमन है तो एक बार लिख दिया, पांच दोनों में कॉमन है तो एक बार लिख दिया। तो ये हो जाएगा संग, ठीक है। इसके बाद तीसरा जो घटना होती है वो होती है घटना ए और बी, मतलब और आता है। घटना क्या आता है? ए और बी। कभी कभी एग्जाम में आपको सीधा सीधा क्वेश्चन यहीं से दे सकता है, आपको दे देगा ये संग एस बराबर इतना, ए बराबर इतना और बी बराबर इतना, तो ए डैश का मान ज्ञात करो, तो आप कैसे निकालेंगे? या दे देगा ए संग बी का मान ज्ञात करो, या ए सर्वनिष्ठ बी का मान ज्ञात करो, तो आप कैसे निकालेंगे? इसलिए इन चीज की जानकारी होना जरूरी है। जैसे कि घटना ए और बी, तो यहां पर मतलब क्या होता है? ए सर्वनिष्ठ बी, और का मतलब होता है सर्वनिष्ठ। अब इसका मतलब क्या होता है? सर्वनिष्ठ का मतलब होता है दोनों में जो चीज कॉमन हो वो यहां पर आ जाएंगी। जैसे तीन है तो तीन लिख दिया, और पांच दोनों में कॉमन है तो लिख दिया। यहां पर दो और एक नहीं आएगा क्योंकि यहां पर क्या लिखा जाता है, दोनों में जो कॉमन चीज हो। इसके बाद चौथी घटना क्या होती है? चौथी घटना होती है घटना ए किंतु बी नहीं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, घटना ए किंतु बी नहीं, ये चौथी घटना है। अगर इस टाइप से कभी आता है कि घटना ए किंतु बी नहीं या घटना बी किंतु ए नहीं, तो इस टाइप से ये चौथी घटना हो सकती है। तो इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? ए माइनस बी से, ठीक है, जिसका मतलब होता है ए और ये सर्वनिष्ठ बी नहीं, ठीक है, इसका मतलब होता है ए सर्वनिष्ठ बी नहीं, ठीक है ना। तो यहां पर क्या हो जाएगा, इसका मतलब ही होता है जो ए में तो हो लेकिन बी में ना हो, उस चीज को यहां पर लिखना पड़ता है। जैसे कि ए में क्या है जो बी में ना हो, ए में देखो दो इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, तो यहां पहला आ जाएगा आपका दो।
तीन इसमें हो इसमें ना हो तो ये तो इसमें भी है, पांच इसमें हो इसमें ना हो तो ये पांच इसमें भी है, तो ये नहीं आएगा। मतलब इसका आंसर क्या होगा, ए किंतु बी नहीं में आ जाएगा आपका दो। क्लियर। तो ये चार घटनाएं हैं, इसी पे आधारित आपको आगे क्वेश्चन मिल रहे हैं। जो, जो आपका सेवेंथ क्वेश्चन है वो कुछ इसी पे आधारित है, इसलिए मैंने आपको इन घटनाओं को बताया। अब देखते हैं उस क्वेश्चन को, तो आपको और क्लियर हो जाए। अब हम देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन, अनिल और आसमा दोनों परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हो पाएंगे, इसकी प्रायिकता हमें ज्ञात करनी है। तो उससे पहले हम थोड़ा सा यहाँ डायग्राम समझते हैं कि मान लीजिए एक डायग्राम है यहाँ पर, वो इसको टोटल को मानते हैं हम एस, ठीक है। यहाँ पर एक ए है इवेंट और दूसरा इवेंट है ये बी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, इसको हमने ए मान लिया और इसको मान लिया हमने बी, ठीक है। और यहाँ ये दोनों के क्या है, कुछ कॉमन है, जैसे कि ए के उत्तीर्ण होने की प्रायिकता दी है जीरो दशमलव जीरो पांच, अनिल की, अनिल को क्या मान लेते हैं हम ए, तो ए के उत्तीर्ण होने की प्रायिकता जीरो दशमलव जीरो फाइव, ठीक है, जीरो दशमलव जीरो फाइव लिख दिया। इसके बाद क्या कह रहा कि आसमा के, आसमा को मान लेते हैं हम बी, बी के उत्तीर्ण होने की प्रायिकता कितनी है जीरो दशमलव दस, ठीक है। और ए संग बी यानी ए और बी दोनों के पास होने की प्रायिकता कितनी है, ए संग बी कितना है जीरो दशमलव जीरो दो। ये क्या है, दोनों के पास होने की प्रायिकता, उत्तीर्ण होने की प्रायिकता, ये तो दिया हुआ है आपके यहां तक, ठीक है। इसके बाद ये पहले क्वेश्चन की हम अब बात करेंगे। तो यहां पर क्या हम बताना चाहते थे, ए कितना है, ये भाग ए का है, ये भाग कितना है बी का है, तो ए संग बी मतलब ये वाला भाग कितना है जीरो दशमलव जीरो दो, ये क्या है दोनों का कॉमन पॉइंट, ठीक है ना। ए और संग बी निकालना है, इसका मतलब होता है, हम इसको बताना भूल गए थे, ए है ना प्रायिकता ए की प्लस प्रायिकता बी की, ये फॉर्मूला होता है, और माइनस को क्या कर देंगे हम, ए सर्वनिष्ठ बी की प्रायिकता को क्या घटा देंगे, तो ये आ जाएगा हमारे पास इस चीज का आंसर, यानी क्या आ जाएगा हमारे पास ए संग बी आ जाएगा, यानी दोनों के परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हो पाएंगे, इसकी प्रायिकता हमारे पास आ जाएगी। इसमें हम मान पुट कर देंगे, पी ए का मान कितना, प्रायिकता ए की प्रायिकता कितनी दी है जीरो दशमलव जीरो पांच ये लिखी है, प्लस बी की प्रायिकता जीरो दशमलव दस तो ये लिख दिया, और माइनस कर देंगे हम इन दोनों की प्रायिकता पास होने की, वो माइनस कर देंगे जीरो दशमलव जीरो दो, क्योंकि इन दोनों में से हमें ये वाली चीज माइनस करनी पड़ेगी, तो ये क्या आ जाएगी दोनों के उत्तीर्ण ना होने की प्रायिकता। तो इन दोनों को ऐड कर दिया तो हो गया जीरो दशमलव वन फाइव और यहाँ पर माइनस जीरो दशमलव जीरो टू, इसको माइनस कर देंगे तो आ जाएगा हमारे पास जीरो दशमलव और ये तेरह ही आ जाएगा हमारा आंसर। क्लियर? तो इसमें कुछ नहीं, यही कहना चाहता अनिल और आसमा दोनों परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हो पाएंगे, इसकी प्रायिकता क्या होगी? तो देखो ये अनिल की है और ये आसमा की है, इसलिए हमने इस चित्र को बनाया, इन दोनों को जोड़ दिया और ये वाली चीज हमने दोनों में से है तो इन दोनों को माइनस कर दी, तो ये आ गया हमारा आंसर। क्लियर? अब देखते हैं हम ये दूसरा क्वेश्चन, दोनों में से कम से कम एक परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं होगा, इसकी प्रायिकता क्या होगी? तो ये दूसरा क्वेश्चन के लिए हम क्या कर सकते, दोनों में से कम से कम एक परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं होगा। अब यहां इस चीज को समझो आपकी वो कहना क्या चाहता है, कम से कम एक परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं होगा मतलब एक भी नहीं होंगे उत्तीर्ण, तो एक भी उत्तीर्ण ना हो इसकी प्रायिकता क्या होगी? तो इसकी प्रायिकता क्या हो जाएगी, ए उत्तीर्ण होने की प्रायिकता है जीरो दशमलव जीरो दो, ना होने की क्या हो जाएगी वन माइनस जीरो दशमलव जीरो दो, इसको घटा देंगे क्योंकि वही वाला क्वेश्चन है ना जैसा हम पहले सॉल्व कर चुके हैं कि उत्तीर्ण होने की प्रायिकता तो उत्तीर्ण ना होने की प्रायिकता को क्या करते हैं, एक में से माइनस कर दे हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि प्रायिकता क्या होती है, एक से कम होती है और हमेशा पॉजिटिव होती है, हम बहुत पहले पढ़ चुके हैं।
तो आंसर क्या हो जाएगा जीरो दशमलव नाइन एट। क्लियर?
क्लियर। इस चीज को आप समझना, कम से कम एक परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं होगा। अगर यहाँ अधिक से अधिक बोल देता तो चलता, लेकिन वो कह रहा कम से कम मतलब एक भी उत्तीर्ण नहीं होगा। अब देखते हैं हम ये तीसरा क्वेश्चन, दोनों में से केवल एक परीक्षा में उत्तीर्ण होगा, मतलब दोनों में से या तो अनिल पास होगा या फिर आसमा पास होगी, उसकी प्रायिकता ज्ञात करो। तो यहां पर क्या यूज हो रहा है इनडायरेक्टली, दोनों में से केवल एक परीक्षा में उत्तीर्ण होगा, या तो आसिमा होगी या, या क्या होगा, अनिल होगा, ठीक है, अनिल होगा या फिर आसिमा होगा उत्तीर्ण। तो इनको कैसे निकालेंगे, तो ये सीधा सीधा सा है, हमने अभी पढ़ा है कि यदि या यूज हो उसका मतलब क्या है, प्लस यूज होगा। तो अनिल के उत्तीर्ण होने की प्रायिकता कितनी है, अनिल के लिए उत्तीर्ण होने की प्रायिकता है जीरो दशमलव जीरो पांच, ठीक है, लेकिन इसमें से इतना भाग क्या है, ये तो कॉमन है, इसलिए हमें इसको माइनस करने पड़ेगा, तो जीरो दशमलव जीरो दो को माइनस करेंगे, ठीक है। या इसके बाद क्या है, आसमा के उत्तीर्ण होने की प्रायिकता कितनी है, जीरो दशमलव दस, ठीक है, आसमा की कितनी है, जीरो दशमलव दस, तो इसमें से भी हमें क्या करना पड़ेगा, जीरो दशमलव जीरो दो को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको हम माइनस कर दें, माइनस कर दें तो यहां पर क्या आ जाएगा, जीरो दशमलव जीरो आठ ये आ जाएगा, यहां जाएगा जीरो दशमलव जीरो तीन ये आ जाएगा। बस इन दोनों को फिर ऐड कर दो, क्या आ जाएगा, जीरो दशमलव ग्यारह ये आ जाएगा आंसर। क्योंकि ये कह रहा या तो अनिल पास हो या फिर आसिमा पास हो, तो अनिल में क्या है, इतना इंक्लूड है इसमें भी और इतना इंक्लूड है इसमें भी, इसलिए दोनों को हमने अलग कर लिया। क्लियर। तो इस टाइप से यदि क्वेश्चन आते हैं तो ये थोड़ा सा टफ है, बाकी बिल्कुल इजी है, आपको ऐसे सॉल्व करना है। आई होप आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।